तो अगर आप हैं Tata Motors के शेयर होल्डर तो यहां पे आ रही है आपके लिए एक बहुत बड़ी न्यूज, और वो न्यूज ये है कि Tata Motors अपना पैसेंजर व्हीकल का बिजनेस जो है वो अलग कर सकती है। करंटली इस पैसेंजर व्हीकल बिजनेस की अगर मैं वैल्यूएशन की बात करूं तो 9417 करोड़ के आसपास की जो है वैल्यूएशन निकलती है इनके पैसेंजर व्हीकल बिजनेस की। कंपनी को जब भी कोई डिसीजन लेना होता है तो उसके लिए होती है वोटिंग, और आप ये सुन के खुश हो जाएंगे कि लगभग 99% जो वोटिंग हुई थी वो इस डिसीजन के फेवर में हुई थी कि Tata Motors को अपना पैसेंजर व्हीकल का बिजनेस जो है वो अलग कर देना चाहिए। ध्यान देने वाली बात यह होगी, ये Tata Motors का कहना है कि ये जो पूरा का पूरा प्रोसीजर है अपने डोमेस्टिक पैसेंजर व्हीकल के बिजनेस को अलग एंटिटी में कन्वर्ट कर देने का, ये कंप्लीट हो जाएगा मई जून तक, इसी साल के मई जून तक। Tata Motors ने इस बात का इशारा जो है वो पिछले साल ही कर दिया था कि वो बहुत जल्दी अपना जो पैसेंजर व्हीकल का बिजनेस है उसे अलग कर देंगे। क्यों अलग किया जा रहा है? अगर आप देखेंगे Tata Motors के बारे में, अगर मैं उनकी गाड़ियों की बात करूं तो उनकी लेटेस्ट जो लाइन है, चाहे वो अल्ट्रोज है, चाहे वो नेक्सॉन है, चाहे वो नेक्सॉन ईवी है, या फिर सर इनकी और भी जो गाड़ियां आ रही हैं या आ चुकी हैं इंक्लूडिंग टाटा हैरियर, ये बनती जा रही है इंडियंस की फेवरेट। मुझे पता है इसमें लेके कुछ कंप्लेंट्स है, खासकर टाटा नेक्सॉन की ईवी को एवरेज को लेकर जो है बहुत ज्यादा बातें उठती हैं कि भाई ये इतना नहीं चलती उतना नहीं चलती, लेकिन let me tell you guys, Tata ने जो ग्रोथ ली है ना, अगर मैं गाड़ियों के बिकने के टर्म्स से बात करता हूं कि नंबर ऑफ पैसेंजर व्हीकल जो पहले टाटा के बिकते थे और जो अब टाटा के बिक रहे हैं, वो है बहुत जबरदस्त ग्रोथ। और मुझे लगता है कि टाटा कब्जा करना चाहता है इस आने वाली अपॉर्चुनिटी के ऊपर जो इलेक्ट्रिक व्हीकल के फॉर्म में आ रही है। अगर आप Tata Motors के शेयर होल्डर हैं तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं कि आपको ये कैसा लग रहा है, आप क्या सोचते हैं Tata Motors के शेयर के बारे में। और ऐसी न्यूज बेस्ड वीडियोस अगर आप लोगों को देखनी है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और जुड़ जाएं fin91 के साथ। और अगर आप लोग करना चाहते हैं जीवन में कुछ खास तो हमारे साथ जुड़े रहिए, क्योंकि हम आपको Investing की सारी बातें जो है वो सिखाते रहेंगे, वो भी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। चलिए जी, thank you very much, stay connected, stay ahead, जय हिंद। और हाँ मित्रों, सीखते रहें क्योंकि सीखना बंद तो जीतना बंद। All the very best, bye bye and take care.